तो वेलकम डियर students, मैं एजाज फिर से एक बार आपका वेलकम करता हूं, स्वागत करता हूं आपका अपना YouTube चैनल brilliant knowledge में। तो यहाँ पे प्रश्न है, मुद्रा, मुद्रा का मतलब होता है रुपया, पैसा या पूंजी। तो मुद्रा के आर्थिक महत्व पर प्रकाश डालें, यानी हमें मुद्रा के आर्थिक महत्व के बारे में बताना है। अब देखिए, महत्व का मतलब होता है इंपॉर्टेंस, और यहाँ पे आर्थिक, आर्थिक महत्व को बताना है। तो आर्थिक का मतलब होता है अर्थ का, और अर्थ मतलब होता है रुपया पैसा, यानी मुद्रा का आर्थिक क्या महत्व है, यानी हमें यह बताना है कि क्या मुद्रा से आर्थिक महत्व, मतलब क्या मुद्रा के आविष्कार से हम लोग विकास किए हैं, हम लोगों का काम धंधा जो उद्योग है वो आगे बढ़ा है नहीं बढ़ा है, इसी को बारे में बताना हमें उत्तर में। तो यहाँ उत्तर में है, देखिए यहाँ पे कि आधुनिक मतलब आज, आधुनिक युग मतलब आज का जो समय है में मुद्रा का महत्वपूर्ण स्थान है, मतलब आज के युग में मुद्रा का महत्वपूर्ण स्थान है। देखिए, आप कोई भी कार्य करने जा रहे हैं तो वहाँ मुद्रा आता है, कोई चीज़ को खरीदिए वहाँ मुद्रा आएगा, कोई चीज़ को बेचिए वहाँ मुद्रा आएगा। तो आप समझ सकते हैं कि ये जो आधुनिक युग है इसमें मुद्रा का कितना महत्वपूर्ण स्थान है। यदि आज मुद्रा को वर्तमान अर्थव्यवस्था से हटा दिया जाए, यानी यदि हम मुद्रा को वर्तमान मतलब अभी के अर्थव्यवस्था से हटा दें तो हमारी सभी आर्थिक क्रियाएं रुक जाएगी या धीमी हो जाएगी। अब यहाँ पे कुछ वर्ड्स है उसको समझिए। सबसे पहले तो यहाँ समझिए कि अर्थव्यवस्था क्या होता है। देखिए यहाँ पे जो अर्थ है ना, अर्थ का मतलब होता है रुपया पैसा, व्यवस्था का मतलब होता है ढांचा। तो ऐसा ढांचा, ऐसा व्यवस्था जहां अर्थ की बात हो, रुपये पैसे की बात हो। रुपये पैसे की बात कब होता है? जब हम कोई काम करते हैं और उस काम के बदले में हमें रुपया मिलता है। तो हमारे आसपास जितने भी रुपया पैसे कमाने वाला काम हो रहा है ना, इसी को मिलाकर के जो व्यवस्था बनेगा उसको अर्थव्यवस्था बोलेंगे। यानी अर्थव्यवस्था में आर्थिक क्रियाएं होती है। आर्थिक क्रियाएं मतलब वैसी क्रियाएं जिसको करने से हमें कुछ रुपया मिले। खेतों में काम करना आर्थिक क्रिया है। तो कहा, यहाँ पे कहा गया कि यदि मुद्रा को आज के अर्थव्यवस्था से हटा दें तो जितने भी आर्थिक क्रियाएं हैं, जितने भी रुपये से संबंधित क्रियाएं मतलब काम है, वो चाहे तो रुक जाएगा या नहीं तो धीमी हो जाएगा, क्योंकि सभी आर्थिक क्रियाएं मुद्रा पर ही क्या है, डिपेंड है। आगे है, यदि मुद्रा का आविष्कार न हुआ होता तो आज विश्व के विभिन्न देशों में इतना पर आर्थिक प्रगति भी नहीं देखने को मिलता। यानी यहाँ पे क्या कहा गया है कि यदि मुद्रा का आविष्कार नहीं होता तो आज जो विभिन्न देशों में इतना आर्थिक प्रगति देख रहे हैं, प्रगति का मतलब होता है तरक्की करना, और आर्थिक का मतलब फिर से बता रहे हैं कि अर्थ का होता है, अर्थ मतलब होता है रुपया पैसा, यानी आप प्रगति कर रहे हैं, तरक्की कर रहे हैं रुपये पैसे की दृष्टि से, अर्थात आप अमीर बन रहे हैं, अमीर बन रहे हैं। तो यदि मुद्रा का आविष्कार नहीं होता तो विभिन्न देशों में इतना आर्थिक प्रगति को, प्रगति भी देखने को नहीं मिलता। तो अब आगे बढ़ते हुए दूसरा पैराग्राफ को देखते हैं। यहाँ पे देखिए, पूंजीवादी, समाजवादी या मिश्रित अर्थव्यवस्था क्यों ना हो, यानी अर्थव्यवस्था जो है वो तीन प्रकार का होता है, एक पूंजीवादी, समाजवादी और मिश्रित अर्थव्यवस्था। तो ये तीनों में से कोई भी अर्थव्यवस्था क्यों ना हो, सभी प्रकार के अर्थव्यवस्था में मुद्रा आर्थिक विकास को तेज कर महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है। किसको तेज कर? आर्थिक विकास। विकास का मतलब होता है तरक्की करना, और आर्थिक मतलब होता है अर्थ का, और अर्थ मतलब रुपया पैसा। तो रुपये पैसे की दृष्टि से जब हम विकास करेंगे, तरक्की करेंगे, तो उसे आर्थिक विकास कहते हैं। तो कोई भी अर्थव्यवस्था क्यों ना हो, उसमें मुद्रा जो है आर्थिक विकास को तेज करके अपना महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है। इस आधुनिक युग में जीवन के प्रत्येक क्षेत्र में, जीवन के जितने भी क्षेत्र हैं, प्रत्येक क्षेत्र में मुद्रा के द्वारा प्रभावित होता है। यानी आज आधुनिक युग में, अभी के युग में जीवन का जो प्रत्येक क्षेत्र है, कहीं ना कहीं सब जगह आपको मुद्रा ही मिलेगा। इसलिए मुद्रा हर क्षेत्र को प्रभावित करता है। उस पर प्रभावित करना मतलब, प्रभावित करना मतलब असर डालना, इफेक्ट डालना। अब आगे देखिए, यहाँ पे मुद्रा निम्नलिखित क्षेत्रों में महत्वपूर्ण योगदान देता है। यानी मुद्रा जो है नीचे कुछ क्षेत्र है वहां पे अपना महत्वपूर्ण योगदान देता है। पहला है उपभोक्ता के क्षेत्र में। उपभोक्ता मतलब यदि हम किसी वस्तु का प्रयोग करते हैं तो हम लोग उपभोक्ता हो गए, तो मुद्रा के क्षेत्र में महत्वपूर्ण योगदान देता है। दूसरा है उत्पादन के क्षेत्र में, किसी वस्तु को बनाना, पैदा करना ही क्या है, उत्पादन है। विनिमय के क्षेत्र में, विनिमय मतलब होता है, विनिमय का मतलब होता है एक्सचेंज करना, अदला बदली करना। वितरण के क्षेत्र में, वितरण मतलब चीजों को बांटना ही वितरण क्या है, वितरण का मतलब बांटना। और राजस्व के क्षेत्र में, यानी कोई सरकार जो टैक्स के रूप में वसूल करते हैं उसे राजस्व बोलते हैं, तो उस क्षेत्र में भी महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है। तो यहाँ पे ये वीडियो समाप्त होता है। मैं उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको समझ में आया होगा। धन्यवाद।